जय श्री राम किसान भाइयों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल Kisan0771। इसमें जो है आज हम इस वीडियो में जानेंगे जो हर्बिसाइड या घास जो है अपने खेत में, धान के खेत में जो है घास होता है, तो ऐसे कौन से अच्छे कंपनियों का जो है दवाई हम अपने खेत में यूज़ करें कि जिससे जो है अपना घास जो है नियंत्रित हो जाए या जो है वो ज़्यादा ना फैले। क्योंकि हम जानते हैं अगर घास अपने खेत में उपलब्ध रहता है तो क्या होता है कि जितने भी हम खाद या उर्वरक जो भी चला रहे हैं तो क्या है कि वो सीधा जो है घास ऑब्जर्व कर लेता है और वो सोख लेता है और तेज़ी से वो ग्रोथ कर लेता है और अपना धान जो है वो कमज़ोर रह जाता है, उसका ग्रोथ रुक जाता है। फिर हम देखेंगे कि प्रोडक्शन में भी क्या नुकसान हो जाता है, क्योंकि घास जो है पूरे धान को कवर कर देगा तो आप क्या कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। क्योंकि घास अगर बहुत अधिक बढ़ जाता है तो अपने खेत के लिए नुकसान ही नुकसान है। तो हम देखते हैं जो आज जो दवाई के बारे में बात करेंगे वो जो दवाई है आपका धान रोपाई के आपका दस से लेकर पंद्रह दिन इसके मध्य में जो है ये चला जाना चाहिए खेत में, क्योंकि तब तक क्या है कि पौधे जो है रोपाई करने के बाद बीज अंकुरण हो जाते हैं, थोड़ा थोड़ा इतना बड़ा हो जाता है, कोई थोड़ा सा बड़ा होता है। इस प्रकार से हम देखेंगे कि जो रोपाई के दस से पंद्रह दिन के अंदर जो है ये जो दवाइयाँ है इसको चलाना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे नॉमिनी गोल्ड। नॉमिनी गोल्ड जो है आप देखेंगे कि नाम से मार्केट में बिकता है, तो नॉमिनी गोल्ड का भी जो उपयोग है आपका दस से पंद्रह दिन में उपयोग किया जाता है, ये भी एक बेस्ट दवाई है। अब जो दूसरा है वो है बायर का अडोरा के नाम से मार्केट में बिकता है, ये भी नॉमिनी गोल्ड की तरह सेम टेक्निक है। इसको भी आप अगर आप बायर के प्रोडक्ट ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप इस अडोरा को यूज़ कर सकते हैं। इसी प्रकार का और एक प्रोडक्ट आता है बायर में COUNCIL Activ, जो कि वो भी घास मारने के लिए होता है। तो ये जो तीन प्रोडक्ट है, आप तीनों प्रोडक्ट का फोटो जो है इस वीडियो में देख पा रहे हैं साइड में। ये जो तीनों प्रोडक्ट है, ये तीनों प्रोडक्ट जो है आप घास मारने के लिए यूज़ करेंगे दस से पंद्रह दिन के समय के भीतर, जब आप रोपा लगा लिए उसके दस पंद्रह दिन बाद। और उपयोग करते समय ये ध्यान रखिएगा खेत में कि आपके खेत में जो है पानी या नमी थोड़ा रहना चाहिए, एकदम भरा हुआ पानी नहीं रहना चाहिए, नमी नमी पानी रहेगा तो जो है दवाई अच्छे से काम कर पाता है। क्योंकि हम जानते हैं कुछ लोग क्या करते हैं, पानी भरे रखते हैं खेत में और फिर दवाई स्प्रे कर देते हैं, लेकिन अधिक पानी में वो दवाई जो है अधिक काम नहीं कर पाता है, क्योंकि वो पूरे पानी में घुल जाता है और जो है काम नहीं कर पाता, अपना असर नहीं दिखा पाता है। इसलिए पानी को कम रखिएगा खेत में, कम रखने के बाद ये स्प्रे करने के बाद भले दो तीन दिन बाद फिर भर दीजिएगा, तो क्या है आपका घास जो है पूरा नियंत्रित हो जाएगा और इससे जो है आपका प्रोडक्शन बढ़ेगा। और ये जो तीनों दवाई आप देख पा रहे होंगे फोटो में, ये तीनों दवाई ज़बरदस्त काम करता है और इन तीनों का जो रिजल्ट है आप अपने आंखों से देख पाएंगे कि कितना बढ़िया है। और इन तीनों दवाई का जो इस पंप का स्प्रे है प्रति एकड़ में जो है ये अस्सी से सौ एम एल प्रति एकड़ में इसका डोज है। जय श्री राम किसान भाइयों।